नमस्कार दोस्तों, देखिए प्यारे बच्चों, आज हम जैन धर्म के बारे में पढ़ने वाले हैं और इस लगभग ये वीडियो 15 से 20 मिनट का बनेगा। इस 15 से 20 मिनट के वीडियो के अंदर हम पूरा जैन धर्म कंप्लीट करेंगे, जो आपके रीट के एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो आप देखिएगा कितनी आसानी से हम इस टॉपिक को पूरा करते हैं। और ये देखिए, ये टॉपिक आपके नया ऐड हुआ था, ये तो आपको ध्यान में होगा, जैन बौद्ध ये टॉपिक नए लिखे गए हैं इसमें। तो बौद्ध धर्म के बारे में हमारी लास्ट क्लास हो गई थी और बौद्ध धर्म से संबंधित अब आपको एक क्वेश्चन का जवाब देना है। लिख के बताइएगा कि जो तीसरी बौद्ध संगीति है, तीसरी बौद्ध संगीति कहां पर हुई थी, आपको स्थान बताना है और किस शासक के शासनकाल में। यह कमेंट करके बताइएगा कि जो तीसरी बौद्ध संगीति है वो कहां हुई और किस शासक के शासनकाल में। तो आज हम जैन धर्म के बारे में पढ़ते हैं और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, पहले शेयर भी कर दीजिए। अब आगे पढ़ते हैं। तो हम हेडिंग लिख देते हैं यहां पर, जैन धर्म। अब जैन धर्म से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट है, मैं डायरेक्ट पॉइंट टू पॉइंट बात करूंगा। अब इसमें सबसे पहले हमें जैन धर्म के बारे में देखना है कि जैन धर्म के संस्थापक कौन हैं, इनके महत्वपूर्ण जो भी गुरु हैं तो उनके कौन से हैं, क्या नाम है, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जैन धर्म के संस्थापक के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले है ऋषभ देव जी। यह पॉइंट ध्यान में रखिएगा। महावीर स्वामी जी का नाम लोकप्रिय है, तो कई बार वो ए ऑप्शन में महावीर स्वामी देता है कि जैन धर्म के संस्थापक हैं, तो आप ध्यान रखिएगा संस्थापक ऋषभ देव जी हैं, पहले जो गुरु हैं। ऋषभ देव जी का ही दूसरा नाम है आदिनाथ जी। ये पॉइंट आप ध्यान में रखना है, ऋषभ देव जी कहिए या आदिनाथ जी कहिए। और एक महत्वपूर्ण बात और है कि ऋषभ देव जी और 22वें गुरु जो हैं अरिष्टनेमी, अरिष्टनेमी, इन दोनों का उल्लेख, ऋषभ देव जी और अरिष्टनेमी, इन दोनों का जो उल्लेख है वो हमें ऋग्वेद में मिलता है। ये चीज भी आपके लिए महत्वपूर्ण है और ये परीक्षा में पूछी गई है। और एक चीज और ध्यान में रखिएगा कि जो जैन धर्म में गुरु होते हैं उनको तीर्थंकर कहा जाता है। ये टर्म थोड़ा आप ध्यान में रखना। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। पहले गुरु हो गए ऋषभ देव जी, 22वें गुरु अरिष्टनेमी, जिनका जो उल्लेख है, इन दोनों का उल्लेख कहां मिलता है? ऋग्वेद में उल्लेख मिलता है। इसके बाद में हम बात करते हैं जो 23वें गुरु हैं पार्श्वनाथ जी, पार्श्वनाथ जी। तो पार्श्वनाथ जी जो हैं, इन्होंने चार तरह की शिक्षाएं दी थी, वो हम लास्ट में देखेंगे, जो इनके पंच महाव्रत हैं जैन धर्म के। तो उसमें जो शुरू के चार हैं वो पार्श्वनाथ जी ने दिए, और जो पांचवा था ब्रह्मचर्य, वो महावीर स्वामी ने जोड़ा था। ये आप ध्यान में रख लेना इतना भी। और चौबीसवें और अंतिम जो गुरु हैं वो है इनके महावीर स्वामी।
तो ये इतनी सी बातें आपको ध्यान में रखनी है। पहले हो गए, बाईसवें हो गए, तेईसवें हो गए, चौबीसवें और अंतिम भी यही है महावीर स्वामी। अब थोड़ा सा इनके प्रतीक चिन्ह क्या क्या हैं, तो इन मैन मैन के नाम आप ध्यान में प्रतीक चिन्ह रख सकते हैं। ऋषभ देव जी के जो प्रतीक चिन्ह है वो सांड को माना जाता है, और जो अरिष्टनेमि है इनका प्रतीक चिन्ह माना जाता है शंख को, और पार्श्वनाथ जी जो है इनका प्रतीक चिन्ह माना जाता है सर्प को, और महावीर स्वामी जो है इनका प्रतीक चिन्ह माना जाता है सिंह को। तो ये कुछ शुरू में बेसिक जानकारियां थी जैन धर्म से संबंधित। अब आगे हम बात करते हैं महावीर स्वामी से संबंधित। महावीर स्वामी तो लोकप्रियता किसके नाम से? महावीर स्वामी जी के नाम से लोकप्रियता जैन धर्म की है। ये बिंदु आप थोड़ा ध्यान में रखिएगा। अब महावीर स्वामी जी के बारे में पहले हमें क्या पढ़ना है, मैंने आपको बताया था सारा क्या पढ़ना होता है, बायोडाटा, कहाँ जन्म हुआ, माता पिता का नाम, वो सब चीजें पढ़नी होती है। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं इनके जन्म के बारे में, फिर इनके माता पिता का नाम, फिर इनका विवाह किससे हुआ, फिर क्या उससे कोई संतान भी थी, ये चीजें पढ़नी है। तो सबसे पहले बात करते हैं जन्म की, कि इनका जन्म कहाँ होता है महावीर स्वामी का। तो 540 ईसा पूर्व में हुआ था। देखिए अलग अलग किताबों में अलग अलग थोड़ा मिलता है, आप इसी को सही मानना, कई किताबों में अलग अलग मिलेगा। 540 ईसा पूर्व के अंदर महावीर स्वामी का जन्म होता है कहां पर? कुंडग्राम। कुंडग्राम कहां पड़ता है? बिहार में है ये कुंडग्राम, वैशाली, ये बिहार में। तो महावीर स्वामी का जन्म कहां हुआ था? कुंडग्राम में हुआ था। कब? 540 ईसा पूर्व में कुंडग्राम का वैशाली, ये सब चीजें बिहार में है। इनके माता पिता, माता का क्या नाम था? त्रिशला, और पिता का नाम जो है वो था सिद्धार्थ। अब माता जो है ये कहां से कौन थी? तो जो लिच्छवी राजा था चेटक, इनकी माता जो है त्रिशला, लिच्छवी राजा चेटक की बहन थी। ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा, लिच्छवी राजा चेटक की बहन थी कौन? इनकी महावीर स्वामी जी की माता। और पिता जो है सिद्धार्थ, तो ये किस कुल के सरदार थे, राजा टाइप थे, किसके? ज्ञात्रक कुल के, ज्ञात्रक कुल के। तो ये बायोडाटा अब आगे और है। इनका विवाह हुआ था, बिल्कुल हुआ था। इनकी पत्नी का नाम था यशोदा। और देखिएगा महात्मा बुद्ध की पत्नी का नाम था यशोधरा, इनकी पत्नी का नाम था यशोदा। क्या इनके कोई संतान भी थी? बिल्कुल संतान थी। संतान का नाम था अनोजा प्रियदर्शनी, प्रियदर्शनी नाम आप ध्यान में रखिएगा, अनोजा प्रियदर्शनी। तो और अनोजा प्रियदर्शनी का जो विवाह हुआ वो हुआ था जामिल से, जामिल। और जामिल जो है वो महावीर स्वामी के पहले अनुयायी थे, यानी महावीर स्वामी के जो दामाद हैं वो दामाद इनके पहले अनुयायी थे, जिनका नाम था जामिल, जो कि अनोजा प्रियदर्शनी के पति थे। अच्छा, महावीर स्वामी के बचपन का नाम भी आपसे पूछ सकता है, तो पता होना चाहिए वर्धमान महावीर, मतलब पूरा नाम वर्धमान महावीर बोलते हैं हम कई बार, तो बचपन का नाम था वर्धमान। और उधर महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम था सिद्धार्थ, जो कि महावीर स्वामी के किसका नाम है, फादर का नाम है, पिता का नाम है। तो कई बार बच्चों में थोड़ा सा ये कंफ्यूज हो जाती है चीजें, तो ये इधर से उधर हो जाता है, थोड़ा सा समझ के पढ़ो, गलत नहीं होगा। तो ये अब इसके बाद में बचपन का नाम हमने पढ़ लिया। ये घर से कब इन्होंने गृह का त्याग किया, तो 30 वर्ष की आयु के में जब इनके माता पिता का देहांत हो गया था, तो इन्होंने जो अपने बड़े भाई थे नंदीवर्धन, इनके बड़े भाई थे नंदीवर्धन, उनसे अनुमति लेकर के जो है संन्यास को स्वीकार किया था। और कितने वर्षों तक कठिन तपस्या की, 12 वर्षों तक कठिन तपस्या की। उसके बाद में रिजुपालिका नदी के तट पर जो है, रिजुपालिका नदी के तट पर इनको ज्ञान प्राप्त होता है साल वृक्ष के नीचे। रिजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे महावीर स्वामी को ज्ञान प्राप्त होता है। तो ये तो उसके बाद से फिर ये जिन कहलाए, यानी जिन का मतलब यहां है जिन्होंने इंद्रियों को जीत लिया हो, इंद्रियों को जीत लिया हो। तो ये कुछ बेसिक बेसिक चीजें थी। अब और आगे पढ़ते हैं इसमें। तो ये चीजें आपको हो गई। संस्थापक मैंने आपको बता दिया, ऋषभ देव जी या इनका दूसरा नाम आदिनाथ जी, और फिर 22वें अरिष्टनेमी। ऋषभ देव जी और अरिष्टनेमी दोनों का ही उल्लेख जो है ऋग्वेद के अंदर मिलता है। इनके प्रतीक चिन्ह कौन कौन से हैं? ऋषभ देव जी का सांड, अरिष्टनेमी का शंख, पार्श्वनाथ जी का सर्प और महावीर स्वामी जी का सिंह। महावीर स्वामी जी 24वें और अंतिम गुरु हैं। इसके बाद में 540 ईसा पूर्व में महावीर स्वामी का जन्म होता है। इनके माता पिता का नाम हमने देख लिया, इनकी बेटी का नाम देख लिया, इनके जो दामाद हैं जामिल उनका नाम देख लिया, इनके पहले अनुयायी जो बनते हैं वो भी जामिल है। और पहली जैन भिक्षुणी कौन है भाई? ये तो जो जामिल हैं ये पहले जैन इनके जो अनुयायी थे, पहली जैन भिक्षुणी कौन थी? तो उसका नाम था चंपा। और चंपा थी कौन? जो नरेश जो राजा थे दधिवाहन, उनकी पुत्री थी। तो पहली जैन भिक्षुणी जो है वो दधिवाहन की पुत्री थी चंपा। तो ये आपके पॉइंट क्लियर हो गए। अब आगे इसको मैं डिलीट करके और आगे पढ़ते हैं।
यहां वापस लिख देते हैं जैन धर्म। अब इसके बाद में देखिएगा महावीर स्वामी के द्वारा दिए गए कुछ सिद्धांत और कुछ कई बातें हैं। सबसे पहले तो हम बात करते हैं पंच महाव्रत के बारे में। देखिए मैं उन्हीं पॉइंट के बारे में बात कर रहा हूं जो आपके एग्जाम में आएंगे, आपसे पूछे जाएंगे। पंच महाव्रत जो है वो कौन कौन से हैं? अहिंसा है, सत्य है, अस्तेय है, अपरिग्रह और पांचवा है ब्रह्मचर्य। इनमें जो शुरू के चार हैं वो तो पार्श्वनाथ जी ने दे दिए थे, अहिंसा, सत्य, अस्तेय और अपरिग्रह। और पांचवा जो ब्रह्मचर्य है वो किसने जोड़ा था? महावीर स्वामी ने जोड़ा था। तो ये पंच महाव्रत माने जाते हैं। अहिंसा का मतलब होता है मन वचन कर्म किसी भी तरीके से हिंसा नहीं करना। सत्य, सत्य का मतलब होता है जो विषय वस्तु जैसा है उसका उसी रूप में बोलना उसको। अस्तेय का मतलब होता है चोरी नहीं करना। अपरिग्रह का मतलब होता है आवश्यकता से अधिक संग्रह नहीं करना। और ब्रह्मचर्य का मतलब बड़े रूप में देखा जाए तो अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण। तो ये पंच महाव्रत हैं। इसके बाद में आपको जैन दर्शन से संबंधित कुछ चीजें पूछी जाएगी, जैसे त्रिरत्न कौन से हैं? तो त्रिरत्न कौन कौन से हैं? तो जो मोक्ष का मार्ग है, जैन दर्शन में मोक्ष का मार्ग क्या बताया गया है? सम्यक दर्शन ज्ञान चरित्राणी मोक्ष मार्गम। सम्यक दर्शन ज्ञान चरित्राणी मोक्ष मार्ग। तो सम्यक दर्शन, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चरित्र। सम्यक का मतलब होता है उचित। तो सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चरित्र, ये तीनों त्रिरत्न माने जाते हैं जैन दर्शन के। इसके बाद में जैन दर्शन से संबंधित जो है अभी आत्मा वगैरह को मानते हैं, यानी जितना बड़ा शरीर तो उसमें उतनी बड़ी आत्मा, थोड़ा इस तरह से मानते हैं। लेकिन अब आपको आत्मा उत्मा पे ज्यादा जाने की आवश्यकता नहीं है। आपको नाम ध्यान में रखने हैं, स्यादवाद और अनेकांतवाद, ये दोनों टर्मिनोलॉजी किससे संबंधित है यह आपकी परीक्षा में पूछ सकता है कि स्यादवाद और अनेकांतवाद जो है ये किस धर्म से संबंधित हैं। उसमें लिख देगा हिंदू धर्म, ईसाई धर्म, मुस्लिम धर्म, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, पारसी धर्म, कोई भी धर्म लिख के कह देगा बताओ किसका है, तो आपको पता होना चाहिए कि किस धर्म से संबंधित है। इनके अर्थ क्या क्या हैं वो आपके लिए रीट में जानना जरूरी नहीं है, आपसे कभी नहीं पूछेगा। सेकंड ग्रेड का एग्जाम होता तो वहां आपको थोड़ा सा जानने की आवश्यकता थी, लेकिन यहां आपको नाम परिचय होना चाहिए कि स्यादवाद और अनेकांतवाद जो है वो है किससे संबंधित, जैन धर्म से संबंधित है। इसके बाद में कुछ राजा हैं जो जैन जैन धर्म के अनुयायी थे, जैसे चंद्रगुप्त मौर्य हैं। आप जानते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य ने उपवास करते हुए जो ये पत्ती थी संतारा पत्ती से अपने प्राणों का त्याग किया था। तो चंद्रगुप्त मौर्य है एक, इनका नाम ध्यान में रखिएगा। एक कलिंग नरेश खारवेल, उसका नाम ध्यान में रखिएगा। और राष्ट्रकूट राजा था अमोघ वर्ष। तो ये कई फेमस राजा थे जो इन, इनको जैन धर्म को मानते थे, इनके अनुयायी थे, चंद्रगुप्त मौर्य, कलिंग नरेश खारवेल और अमोघ वर्ष। तो ये आपका हो गया पॉइंट इसमें। इसके बाद में है कि महावीर स्वामी जी की मृत्यु कहाँ होती है, यानी मृत्यु को यहाँ निर्वाण कहा गया है। तो हालांकि निर्वाण टर्म जो है मुख्य रूप से वैसे बौद्ध धर्म की है, लेकिन जैन धर्म में भी लिख दिया जाता है। तो कहाँ होता है इनका मृत्यु? चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में। चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में इनकी मृत्यु हुई थी पावापुरी, पावापुरी राजगीर। और पावापुरी है कहां पर? बिहार में। तो बिहार में ही जन्म हुआ और बिहार में ही मृत्यु होती है, पावापुरी राजगीर यानी बिहार। तो ये मेन मेन जो पॉइंट है वो हमने उस पर चर्चा की है। इसके अलावा जैन धर्म जो है वो दो भागों में भी विभाजित हो जाता है। कैसे, अभी देखिएगा। देखिए, एक बार जो है वो मगध में अकाल पड़ता है, तो बारह वर्षों का भीषण अकाल पड़ा। कब की बात है ये? लगभग तीन सौ ईसा पूर्व की। तो जो जैन धर्म को मानने वाले अनुयायी में थे, जैसे भद्रबाहु, भद्रबाहु अपने शिष्यों के साथ में कहां चले गए? कर्नाटक चले गए। जबकि स्थूलभद्र जो थे, स्थूलभद्र वो वहीं रहते हैं। अच्छा, भद्रबाहु के द्वारा एक रचित ग्रंथ हो रहा है कल्पसूत्र, ये ध्यान रखिएगा। उसमें जितने भी जैन गुरु हैं सबकी जीवनियां हैं उसमें, मतलब उनकी जीवनी है भद्रबाहु के द्वारा रचित ग्रंथ कल्पसूत्र में। तो भद्रबाहु कर्नाटक चले गए और स्थूलभद्र यहीं रुक गए। इसके बाद में जब भद्रबाहु वापस लौट के आते हैं तो भद्रबाहु में और स्थूलभद्र में आपस में विवाद हो जाता है। और जब कुछ विषयों पे क्या हो गया, मतभेद हो गया, विवाद हो गया, तो अब जैन धर्म जो है वो दो भागों में विभाजित हो गया। एक भाग है श्वेतांबर और एक है दिगंबर। और आप जानते हैं कि श्वेतांबर जो है वो श्वेत वस्त्र पहनते हैं, जबकि दिगंबर जो है वो नग्न रहते हैं। तो ये दोनों पॉइंट आपको ध्यान में रखने हैं। तो ये कौन से शिष्य किसके हुए? तो जो स्थूलभद्र के शिष्य थे जो यहीं रुक गए थे वो तो वे श्वेतांबर और भद्रबाहु के शिष्य हो गए थे दिगंबर। याद कैसे करोगे? स्थूल में पहले स है और श्वेतांबर में भी पहले स है, स स हो गया, मैचिंग मैचिंग, बाकी जो बचा वो भद्रबाहु का दिगंबर का हो गया। इसके बाद में आपको जैन संगीतियां ध्यान में रखनी है। तो दो जैन संगतियां हुई थी, पहली और दूसरी। पहली जैन संगीति वही 300 ईसा पूर्व, यही समय है जब इस श्वेतांबर और दिगंबर में दो भागों में विभाजित होता है। तो 300 ईसा पूर्व स्थान था पाटलिपुत्र और अध्यक्षता की थी स्थूलभद्र ने। तो पहली जैन संगीति जो है वो 300 ईसा पूर्व में हुई, कहां पर? पाटलिपुत्र में। अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? स्थूलभद्र के द्वारा। और दूसरी जो है जैन संगीति हुई थी छठी शताब्दी में, कहां पर? वल्लभी, गुजरात। और उसकी अध्यक्षता किसने की थी? क्षमा श्रवण ने। तो पहली जैन संगीति जो है वो 300 ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में स्थूलभद्र के द्वारा अध्यक्षता। दूसरी जैन संगीति हुई थी छठी शताब्दी में वल्लभी जो कि गुजरात में है और अध्यक्षता क्षमा श्रवण के द्वारा। और एक स्थान जो है वो ध्यान में रखिएगा कि कर्नाटक का श्रवण बेलगोला में, यह नाम कई बार आता है, कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में, तो वहां जो मैसूर के उस वक्त मैसूर थे, कर्नाटक वर्नाटक तो बने हैं बाद में, मैसूर कहते थे पूरे क्षेत्र को। तो मैसूर में जो गंग वंश का, वहां जो गंग वंश है उसका मंत्री था चामुंड, तो उसके योगदान से वहां पर जो है स्वर्ण बेलगोला के अंदर विशाल बाहुबली की मूर्ति, यानी 10वीं शताब्दी में विशाल बाहुबली की मूर्ति, गोमतेश्वर की मूर्ति कहते हैं, गोमतेश्वर की मूर्ति, इसका निर्माण करवाया गया था। कहां पर? श्रवण बेलगोला में, कर्नाटक के। और ये बाहुबली जो गोमतेश्वर की मूर्ति, ये बाहुबली है कौन? तो ये ध्यान में रखिएगा, जो पहले गुरु थे जैनों के ऋषभ देव जी, उनके पुत्र हैं ये बाहुबली, जिनकी मूर्ति है। तो थोड़ा सा ये पॉइंट आप ध्यान में रख ही लीजिएगा। एक टर्म और आती है केवल्य। तो केवल्य जो टर्म है ये जैन धर्म से है। केवल्य का मतलब मोक्ष भी होता है, केवल्य का मतलब ज्ञान भी होता है। तो केवल्य जो टर्म है ये जुड़ा हुआ किससे है? तो ये जुड़ा हुआ है जैन धर्म से। तो ये कुछ मेन मेन बिंदु थे। और इसके अलावा जैसे मान लीजिए मौर्योत्तर काल, मतलब मौर्योत्तर काल के बाद में जैसे मथुरा जो है तो वो जैन धर्म का मेन पॉइंट माना जाता था कि जैन धर्म के कारण मथुरा बहुत फेमस था उस समय। तो थोड़ा सा ये पॉइंट भी आप ध्यान में रख लीजिएगा। बस बाकी जो सारी बातें थी मैंने आपको लगभग जो पूछा जाएगा तो 99% चांस तो ये है कि जो आपको मैंने पढ़ा दिया इसमें से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, वीडियो को लाइक जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज के वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।